गाइस हम बात करने वाले हैं पूना में jobs किस तरह से मिलेगा। बहुत सारे लोग हैं जो पूना सिटी में आते हैं, जॉब सर्च करते हैं, तो क्या-क्या मिस्टेक्स है, क्या-क्या चीज़ें जो उनको रेक्टिफाई करना ज़रूरी है, और ये चीज़ें अगर नहीं करेंगे तो डेफिनेटली पूना सिटी में आपको jobs मिल जाएगा। तो पूना सिटी में jobs ढूंढने से पहले बहुत सारे लोग हैं ना जिनके पास सर्टिफिकेशंस नहीं होता, हम ऐसे लोगों की बात करेंगे। फिर बात करेंगे कुछ लोगों की जिनका सर्टिफिकेशंस है बट पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को लेकर नहीं है, और फिर बात करेंगे सर्टिफाइड पीपल्स की जिनके पास सर्टिफिकेशंस होने के बाद भी उन्हें jobs नहीं मिल रहे। तो ये jobs की सिचुएशंस क्यों है फिलहाल मार्केट में, इसके पीछे क्या रीजंस है और किस तरह से हम इन चीज़ों को ग्रैब कर सकते हैं। तो आसान वे से पूरा वीडियो है। अगर आपके पास jobs है, आप सेटल्ड है, आपको कोई क्वेरी नहीं है, तो डेफिनेटली वीडियो आपके किसी काम का नहीं है, आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। बट अगर आप फ्रेशर्स हैं, डेफिनेटली जॉब सर्च कर रहे हैं या फिर ट्रबल में है, तो डेफिनेटली ये वीडियो 10 मिनट तो स्पेंड करने से भले ही आपका कोई फ़ायदा ना हो बट नुकसान तो नहीं होगा गाइस। सो आज के वीडियो में फर्स्टली हम बात करने वाले हैं नॉन एजुकेटेड पर्सन्स के बारे में, जो लोग किसी कारणवश एजुकेशंस कंप्लीट नहीं कर पाते, माइट बी टेंथ या फिर टेंथ तक भी नहीं है बहुत सारे लोग, टेंथ ट्वेल्थ या फिर आई टी आई करके जो बहुत सारे लोग पूना सिटीज़ में आते और पूना सिटी में आने के बाद एग्जैक्टली उनके पास उतना Technical क्वालिफिकेशंस नहीं होता है और उनको उतना अवेयरनेस या गाइडेंस, बेसिकली आप कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बड़ी बात नहीं है, सिंपल सी कोई बंदा अगर पूना सिटी में आता है डेफिनेटली नॉन Technical है तो उसको एग्जैक्टली पता नहीं होता, भले ही उसके पास फ़ोन होगा, उसके पास गूगल होगा, बट उसको पता नहीं है कि किस तरह से jobs को अप्लाई किया जाता है या फिर किस तरह से रिज्यूम लिखा जाता है। क्योंकि जितने भी ये जो नॉन Technical डिपार्टमेंट्स वाले लोग हैं, जो भी लोग एजुकेटेड लोग हैं, आज तक मैंने उनके रिज्यूम्स नहीं देखे बहुत बार कि उनके रिज्यूम्स भी प्रिपेयर नहीं होते या फिर वो किसी तरह से प्रिपरेशंस नहीं करते, जस्ट वो किसी कंपनी में या फिर किसी रेफरेंस से इस सिटी में आते और उस रेफरेंस के थ्रू ही अपना करियर स्टार्ट करते। तो मोस्ट सिनारियो में यही चीज़ें होती है कि जस्ट रेफरेंस या फिर पर्टिकुलर कोई अपॉर्चुनिटी उनको घर पे आ जाती है कॉल करके, तो उसी अपॉर्चुनिटी को पकड़ के वो सिटी में आते हैं। लेकिन जब ये jobs चले जाते हैं या फिर ये रेफरेंस काम नहीं करते, यहाँ पे jobs नहीं लगता, तब जाके थोड़ा सा चैलेंज बनता है उनके लिए कि अगर इस रेफरेंस के थ्रू भी उनको jobs नहीं मिला तो उनको जॉब सर्चिंग या फिर जॉब फाइंडिंग के लिए सिचुएशन स्टार्ट होते हैं और ये बहुत ही डिफिकल्ट है क्योंकि इस लेवल पे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है उनको ये अवेयर करना कि किस तरह से jobs ढूंढते या जॉब सर्च करते। सो फर्स्टली गाइज, जितने भी वीडियोस थे मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो, लगभग मैंने 1000 प्लस वीडियो डाले related with only jobs career opportunity, जहां पर मैंने फर्स्ट जो सेक्शन स्टार्ट किया था वो आईटीआई से लेके स्टार्ट किया था कि आईटीआई का करियर क्या है, आईटीआई के सारे स्ट्रीम के वीडियोस मेरे पास मिलेंगे मेरे चैनल पे, इस स्ट्रीम के थ्रू किस तरह से अप्लाई किया जाता है, किस तरह से रिज्यूम प्रिपेयर किया जाता है, बहुत सारी चीज़ें। सबसे आसान अगर कोई रिज्यूम बनाने की बात होगी ना तो दसवीं आई और ट्वेल्थ के जो रिज्यूम्स बनते हैं बहुत आसान में से पट से रिज्यूम बन जाते हैं। और इनके लिए जॉब के लिए स्ट्रगल करने की भी ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि लगभग अगर मार्केट में कहीं पे सौ ओपनिंग्स होगी तो उसमें से सेवेंटी ओपनिंग्स इन्हीं jobs के लिए होती है, थर्टी ओपनिंग्स एक आगे के लोगों के लिए होते हैं जहाँ पे भीड़ ज़्यादा है बट jobs कम है। तो जितने भी नॉन टेक्निकल्स के jobs है वो आसान वे से जल्दी से आपको इस फील्ड में मिल सकते हैं। अभी बहुत सारे लोग हैं जो टेंथ ट्वेल्थ या फिर आईटीआई करके आए तो पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को लेके बात करते हैं कि बहुत सारे कंपनीज में डायरेक्टली jobs मिलता है। किसी कंपनी में तो मैंने ऐसा विजिट करके देखा है कि वहाँ पे गेट पे लिखा होता है ओनली ओनली कहा जाता है वहाँ पे। ओनली का मतलब वहाँ पे हायर स्टैंडर्ड जो भी है, जो कि डिप्लोमा किया है, इंजीनियरिंग किया है या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, उनका कोई काम नहीं है। ऐसा वहाँ पे पोस्टर्स लिखा होता है कि ओनली I T I tenth या फिर जो कुछ भी ट्वेल्थ के लोग ही यहाँ पे jobs कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोग हैं ना जो फैक्ट्री लेवल्स के jobs होते हैं या फिर जो कि किसी डेडिकेटेड jobs होते हैं। अभी कुछ जॉब बहुत स्टैंडर्ड है, यहाँ तक कि मैंने फोक्सवैगन कंपनी में देखा था कि सैलरी भी अच्छी है, jobs भी अच्छा है, बट वहाँ पे आईटीआई के ही लोग लिए जाते हैं या फिर डिप्लोमा के लोग लिए जाते हैं। इसके पीछे रीजंस है, ये लोग उस जॉब को छोड़ते नहीं है या फिर चार साल पाँच साल कम से कम वहाँ तक वो jobs करते हैं। तो इसके पीछे कंपनी के लिए भी जो री रिक्रूटमेंट करना है या फिर फिर से रिक्रूटमेंट प्रोसेस को स्टार्ट करना है, सारी चीज़ें करने की वहाँ पे ज़रूरत नहीं होती है। उसके लिए ये सारे jobs वहाँ पे होते हैं डेडिकेटेड। तो ऐसे लोगों के लिए भी अगर आप डायरेक्टली कंपनी को विजिट करेंगे या कंपनी के लोकेशंस पे जाके चेक करेंगे तो डेफिनेटली वहाँ पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है। श्योरिटी नहीं है, गारंटी नहीं है, बट बहुत सारे कंपनीज है जो directly on the spot interview लेती है गाइज। जैसे कि आप रांजनगांव या फिर आप chakan midc इस सेक्टर्स में जाएंगे तो आपको डेफिनेटली वहाँ पे कुछ ना कुछ jobs के लिए रेफरेंसेस मिल सकते हैं। हालांकि एक दिन घूमने के बाद आपको एटलीस्ट पता चलेगा इन एरियाज़ में jobs है, उसके बाद आप अगले दिन वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बहुत सारे लोग हैं जो कि ग्रेजुएशंस कंप्लीट कर चुके हैं। ग्रेजुएशंस का मतलब उनका पर्टिकुलर स्ट्रीम से ग्रेजुएशंस कंप्लीट हो चुका है। माइट भी हो इंजीनियरिंग हो तो इंजीनियरिंग के भी पर्टिकुलर स्ट्रीम हो, मेडिकल हो, किसी भी फील्ड में उन्होंने ग्रेजुएशंस कंप्लीट किया और आगे की जर्नी के लिए वो जॉब सर्च करना स्टार्ट करते हैं। तो पूना में ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जहाँ पे कोई एक ओपनिंग्स के लिए सौ लोग आते गए। तो ये सिचुएशंस रिसेंटली पूना में है, क्योंकि आ, बहुत बार ऐसा होता है ना गाइस कि आफ्टर ग्रेजुएशंस भी बहुत सारी कंपनीज आपको रिजेक्ट करते हैं। उसके पीछे एक प्रॉब्लम होता है आपके स्किल्स, क्योंकि जो कॉलेज का एकेडमिक होता है या फिर कॉलेज में जितना भी सिलेबस पढ़ाया जाता है वो सिलेबस प्लस माइनस फाइव परसेंट ही यूज़फुल होता है। प्लस माइनस फाइव परसेंट का मतलब उसमें इंडस्ट्रियल कोई सेक्टर्स का सिलेबस इंक्लूड ही नहीं है। और आपको जब कॉलेज कंप्लीट होता है तो कॉलेज के बाद डायरेक्टली इंडस्ट्री में काम करना है, तो ये जो आपका नॉलेज है ये सारा गार्बेज में पड़ा रहेगा।
इस नॉलेज का कुछ एग्जैक्ट ऐसा अच्छा बेनिफिट्स आपको वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो वहाँ पे आपके स्किल्स मैटर करेंगे, टोटली आपके स्किल्स मैटर करेंगे। हालांकि आफ्टर इंजीनियरिंग अगर इंटरव्यू कंडक्ट होते हैं तो उसमें से भी ट्वेंटी परसेंट पीपल ज्वाइन हो जाते हैं कहीं ना कहीं without certifications, but problem eighty percent लोगों के लिए होता है, वहाँ पे वो पर्टिकुलर स्ट्रीम में नहीं जा पाते। जैसे बात करते हैं मैकेनिकल का बंदा वो कॉल सेंटर्स में या बीपीओ में काम कर रहा है, या फिर आईटी का बंदा हो और वो नॉन Technical या फिर नॉन आईटी रिलेटेड वर्क कर रहा है। सो यहाँ पर दो तीन चीज़ें होती है, जैसे कि आपको अगर पर्टिकुलर स्ट्रीम में पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी में ही एंट्री करनी है तो आपको सर्टिफिकेशंस करना है या फिर स्किल ग्रैब करना बहुत मैंडेटरी है, और स्किल अपने आप इंटरव्यू में रिफ्लेक्ट होती है। जब कभी भी आप इंटरव्यू देने जाएंगे और आपके रिज्यूम में सारी चीज़ें इंक्लूड होगी जो पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को लेके है, तो डेफिनेटली वो कंपनी आपके हायरिंग के बारे में वहाँ पे ज़रूर सोचेंगी। सो आपको इस चीज़ को भी हमेशा ध्यान में रखना है कि जब कभी भी प्रिपरेशंस करेंगे, सो सर्टिफिकेशंस, अ, कब करेगा, ये भी एक क्वेश्चन है। बहुत सारे लोग आफ्टर इंजीनियरिंग सर्टिफिकेशंस करते हैं, आफ्टर डिप्लोमा सर्टिफिकेशंस करते हैं, बट जब आपका, अ, कॉलेज चल रहा है उसी टाइम अगर आप सर्टिफिकेशंस करेंगे और फर्स्ट अगर इंटरव्यू कॉलेज में हो गया तो डेफिनेटली वहाँ पे लगने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो मेरे टाइम में, अ, कॉलेज में ही उन्होंने रेड हैट कंप्लीट किया था और वहाँ पे उनको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, और हमने कॉलेज ख़त्म होने के बाद रेड हैट, माइक्रोसॉफ्ट का एम सी एस ए और नेटवर्किंग का सी सी एन ए कंप्लीट किया, उसका ग्लोबल सर्टिफिकेशंस कंप्लीट किया और उसके बाद हमें Wipro में jobs मिला। ये अपॉर्चुनिटी मिलने के लिए थोड़ा सा डिले हुआ, सैलरी के लिए, सैलरी ग्रोथ के लिए, करियर के लिए बहुत स्ट्रांग डिले होता है आगे चल के। आप अगर ये डिसीजंस जब लेट लेते हो तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आप जब कॉलेज कर रहे हो या फिर कॉलेज के फाइनल ईयर में हो, फाइनल यानी एट सेम में हो, तभी आप एक दो महीने का कोर्स होता है रेड हैट का या माइक्रोसॉफ्ट का सी सी एन ए का। कोडिंग की बात करेंगे तो C, C plus plus, Java, advance, ये सारी चीज़ें होगी तो हार्डली एक दो महीने में कंप्लीट हो जाती है विद ग्लोबल। तो ये चीज़ें कंप्लीट करने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर आपके पास सच में स्किल्स है, कॉलेज आपने सही से कंप्लीट किया है, आपको बेसिक स्ट्रक्चर पता है, तो उसमें थोड़ा सा एडवांस लेवल पे लर्निंग के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आपको सिंपल सिंटैक्स ही नहीं लिखना आता है सी का और आप सी के कोर्स कर रहे हैं तो आपको एक साल तक उसमें रटना पड़ेगा। ये चीज़ें क्लियरली मेंशन है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर ये चीज़ें आप इस तरह से कर रहे हो तो डेफिनेटली जो जॉब लगने के चांसेस है वो चांसेस बढ़ जाते हैं। सो आफ्टर इंजीनियरिंग भी बहुत सारे लोगों को jobs नहीं है, या फिर jobs है तो दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार की सैलरी पे दो साल तीन साल तक रट रहे। सो ऐसी चीज़ें भी होती है ना, जब आप सही डिसीजंस नहीं ले पाते हो तब आपको सही सैलरी या फिर सही अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती है। मेरे जितने भी वीडियोज़ है लगभग सारे वीडियोज़ पे जो कमेंट्स आते हैं, कमेंट का रेशियो सेम ही है गाइस कि jobs को लेके क्वेरीज है, कमेंट्स है। आपको डायरेक्टली ऐसे वीडियो चाहिए ना जिस कंपनी में jobs है जाके आप जॉब ढूंढ लो या फिर जॉब करो। बट सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपके अंदर स्किल डेवलप करना, अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने की कैपेसिटी अगर आपके पास आ गई, डेफिनेटली आपके पास बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ दिन में चल के आएंगी। सो, इस चीज़ को भी आपको देखना है गाइस कि अगर आपके पास सर्टिफिकेशन से आपके पास नॉलेज है तो आपके लिए एक इंटरव्यू काफ़ी है क्रैक करने के लिए, लेकिन अगर आपके पास ये चीज़ों नहीं है तो आपको दस इंटरव्यू देने के बाद भी आप फेल हो सकने के फेल हो सकते हैं या फिर चांसेस है आपको jobs ना मिलने के। सो, और मिलेंगे भी तो ऐसे jobs मिलेंगे जिनके लिए आ, शायद से आपका जो एजुकेशन है वो ज़रूरी नहीं था ऐसा आपको लगेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो इंजीनियरिंग करने के बाद लॉजिस्टिक में काम कर रहे हैं, बीपीओ में, कॉल सेंटर्स में, और वहाँ पे चार साल पाँच साल स्पेंड करने के बाद फिर से रिटर्न यू टर्न लेके वो सर्टिफिकेशंस कंप्लीट कर लेंगे और फिर से स्टार्ट फ्रॉम ज़ीरो से वो अपना करियर स्टार्ट करेंगे। तो ये भी चीज़ नहीं बनती, आपको इन चीज़ को भी ध्यान में रखना है कि ये चीज़ें ना हो या फिर ये चीज़ों को अवॉइड करें, उसके पहले ही आप ये सारी चीज़ें ग्रैब करें। So from start to end guys, अगर आप नॉन Technical हो या फिर आपका एजुकेशन कम है तो आप फैक्ट्री लेवल के जॉब कर सकते हो, खुद हो के कंपनी विजिट कर सकते हो। बहुत अपॉर्चुनिटी मैंने कहा है, सौ में से सेवेंटी jobs यानी सत्तर जॉब तो उन लोगों के लिए। थर्टी परसेंट जो पीपल्स है जो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं उनका सर्टिफिकेशंस एक रीज़न है, उसकी वजह से आपको jobs नहीं मिल रहा है। सर्टिफिकेशंस के लिए मिनिमम वन मंथ का भी समय काफ़ी है, वन मंथ के टाइम पीरियड में भी आप अच्छा खासा सर्टिफिकेशंस कंप्लीट कर सकते हो। हालांकि हमने किया है गाइज, हमने तीन महीने में तीन certifications with global examinations, tough challenge था, बट पूरी टीम ने, हमारी जो कंपनी में एक स्टाफ था, पूरा स्टाफ इंजीनियर था, और पूरी टीम ने फर्स्ट जॉब करते हुए पैरेलली सर्टिफिकेशंस कंप्लीट करके उसके ग्लोबल एग्जाम्स क्रैक किए। तो ये तो आसान है क्योंकि कोई भी कर सकता है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सिंपल सी बात है, अगर आप सही डायरेक्शंस में जा रहे हो ना गाइस तो डेफिनेटली जॉब मिलने के चांसेस बढ़ सकते हैं। हालांकि मेरे पास कोई कंसल्टेंसी या कंपनी नहीं है कि मैं आपको जॉब ऑफर करूं, बट यस ये चीज़ें बता सकता हूं कि क्या करने से क्या हो सकता है, अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने के लिए आपको क्या क्या प्रिपरेशंस करना पड़ेगा, इसके बारे में हमेशा हर एक वीडियो में मैं गाइड करता हूँ और अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है गाइज। कल भी बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा था नाइट में, लगभग दिन के पाँच सौ से ज़्यादा कमेंट्स आते हैं, सारे कमेंट्स रीड करना पॉसिबल नहीं होता है, बट जितने कमेंट्स शॉर्टलिस्ट कर सकता हूँ उतने कमेंट्स तो मैं डेली शॉर्टलिस्ट करता हूँ और उसके अकॉर्डिंग मैं आपके लिए एक वीडियो बना के भेज देता हूँ गाइस। सो होप इस वीडियो में इतने। Thank you so much guys, bye bye, take care.